हेलो दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि जो कनिष्ठ सहायक की भर्ती थी उसके पद बढ़ गए हैं और उसका नोटिफिकेशन जारी हो गया है। फॉर्म आप लोग अभी डाल सकते हैं, यहाँ पे डेट लिखी हुई है, आप देखें तो डेट यहाँ पे मेंशन है। ये लिखा हुआ संशोधन की तिथि दस दस तेईस निर्धारित है और इसके अतिरिक्त आवेदन सबमिट करने की जो तिथि है वो तीन दस यानी तीन अक्टूबर तक समय दिया गया है। पहले जो vacancy थी अब यहाँ पर काफ़ी पद बढ़ गए हैं, तो देख सकते हैं पंद्रह सौ अठारह पद सामान्य और यहाँ पर एक सौ तिरसठ पद विशेष चयन के, इस तरह से कुल सोलह सौ इक्यासी पद और भी आ गए हैं जिनको मिला करके अब ये बता रहे हैं कि टोटल हो गया पाँच हज़ार पाँच सौ बारह पद। तो काफ़ी पद हो गए हैं। इनके बारे में आपको हम डिटेल में बताएंगे, एक एक विभाग के बारे में अच्छे से आपको लाइव वीडियो में आकर के हम बताएंगे कि एक एक विभाग के बारे में क्या काम होता है, कौन सा विभाग किस बच्चे के लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। चूँकि आप फॉर्म डाल रहे हैं, आप नौकरी करना चाह रहे हैं, आपके आगे भी कुछ उद्देश्य होंगे, उसको ध्यान में रखते हुए कौन सा विभाग आपको लेना चाहिए, कौन सा विभाग प्रेफर करना चाहिए, तो इन सब के बारे में आपको पहले से जानकारी रहेगी तो अच्छा रहेगा। उसी के हिसाब से आप आगे जाएंगे तो आगे जो आपका उद्देश्य है, जो आपका टारगेट है, उसको भी आप अचीव कर पाएंगे। तो यहाँ पे विभाग देख लें, बहुत सारे विभाग हैं। पहला दिया हुआ है शिक्षा विभाग, स्टाम्प एवं रजिस्ट्रेशन विभाग उत्तर प्रदेश, ऐसे ही सिंचाई निर्वाचन विभाग, वन एवं वन्यजीव, भूमध्याप्ति परिवहन विभाग। तो इसको आपने देख ही लिया होगा सूची। और हमें पता है कि बहुत लोग ऐसे होंगे जिनको विभाग के बारे में जानकारी नहीं होगी, नाम सुना होगा, उसमें काम क्या होता है, कैसा काम होता है, आपके लिए वो काम कैसा रहेगा, कई नज़रिए से आपको देखना होता है कि हमें ये विभाग आ, हमारे लिए ठीक है कि नहीं है। तो उन सारी चीज़ों पे हम एक वीडियो अच्छा सा बनाएंगे। उसके बाद लाइव आकर के आपके जो भी डाउट्स होंगे, जो भी क्वेश्चंस होंगे, क्वेरीज होंगी, उसको भी हम बताएंगे। तो अभी आप लोग फॉर्म डाल दें, सभी लोग जितने लोग तैयारी में लगे हैं फॉर्म डाल दें और अच्छे से अभी तैयारी करें। इसके बाद हम आपको एक एक स्टेप सारी चीज़ें बताते जाएंगे, आपको कैसे रिटन एग्ज़ाम क्लियर करना है, कैसे टाइपिंग करनी है और कैसे सिलेक्शन लेना है और किस विभाग में लास्ट में ज्वाइनिंग आपको करनी है।